सो हेलो बच्चों और पेरेंट्स, आज जिस टॉपिक को मैं टच करने वाला हूं वो टॉपिक काफी सेंसिटिव है और काफी इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक की वजह से, इस हेडिंग की वजह से, इस पॉइंट की वजह से, इस डिसीजन की वजह से आपका लाइफ काफी कुछ चेंज हो सकता है या फिर शायद कुछ डिसीजन की वजह से रिग्रेट भी हो सकता है लाइफ में। देखो, करियर के बारे में अगर हम बात करें तो करियर कैसे भी स्टार्ट किया जाए, चाहे प्लेन बीएससी किया जाए, बीटेक किया जाए, MBBS किया जाए, नर्सिंग किया जाए या कुछ ना किया जाए, अगर आगे चल के आप एक बहुत सफल इंसान बन गए। अब सफल इंसान के कई पैरामीटर्स होते हैं, उसके डिटेल में ज्यादा नहीं जाऊंगा। जैसे कि कुछ लोग पैसे को सफलता मानते हैं, कुछ लोग नाम को सफलता मानते हैं, कुछ लोगों को दोनों चीजें चाहिए, तो उस डिटेल में नहीं जा रहे। लेकिन फिर भी अगर मैं सफल बोलूं, अगर वो बन जाते हैं बिना कोई पर्टिकुलर या सो कॉल्ड हॉट स्ट्रीम, जिसे मेडिकल और इंजीनियरिंग बोला जाता है, तो उन्हें लाइफ में कोई रिग्रेट नहीं होती है। उन्हें ये नहीं लगता यार मैंने MBBS कर लिया होता, मैंने बीटेक कर लिया होता तो आज शायद कहीं और होता। लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब आगे चल के आपको लगने लगता है कि because of degree, because of you know certain college, आपके जो प्रोग्रेस है लाइफ की, एकेडमिक प्रोग्रेस के बाद जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ की प्रोग्रेस होती है वो रिलेटिवली धीमी है। आपसे बराबर या आपसे कम टैलेंटेड या मेहनती बंदे को उनकी डिग्री की वजह से ऐसा आपको लग सकता है ज्यादा प्रमोशंस मिल रहे हैं, ज्यादा पैसे मिल रहे हैं और आप अब कुछ नहीं कर सकते। तो ये चीज से बचने के लिए आज का वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सभी लोगों से बोलूंगा, इस चैनल पे इस तरह के बहुत सारे वीडियोस, केवल काउंसलिंग नहीं, एकेडमिक वीडियोस और नॉर्मल आप लोग की जो डेली लाइफ में होती है उन सबसे रिलेटेड चीजें मैं शेयर करने की कोशिश करता रहता हूं। पर्पस है चैनल को पर्टिकुलरली बहुत ज्यादा नॉलेजेबल बनाना। अभी एक वीडियो लेके आने वाला हूं जहां पे फॉरेन एजुकेशन में, और ये कोई कंसल्टेंसी वाली नहीं है, एक एक्सपर्ट के साथ मैंने पॉडकास्ट किया जो यूएस यूके के काफी ज्यादा एक्सपर्ट हैं, क्योंकि हम लोग अक्सर एशिया वगैरह में मेडिकल स्ट्रीम के एजुकेशन की बात करते हैं, उन्होंने पूरे एजुकेशन की बात की है, तो वो वीडियो भी आप लोग देखिएगा। चलिए अब मैं बात करता हूं, इस चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मैं बात करता हूं कि क्या हमें ड्रॉप लेना चाहिए, NEET एस्पिरेंट की बात करूंगा। देखो, कट ऑफ ऊपर जाने का एक रीजन ये भी है बिकॉज मल्टीपल ड्रॉप्स अलाउड है। तो एक केस नहीं, सैकड़ों केस नहीं, हजारों लाखों केस ऐसे सामने आएंगे जहां पे बच्चों ने इंप्रूव किया।
अब तो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, इनफैक्ट हमने भी लास्ट ईयर पब्लिश किया था कैसे हमारे यहाँ बच्चों ने 50 नंबर से लेके साढ़े चार सौ नंबर तक का इंप्रूवमेंट लिया है। कुछ 50 पे ही रह गए, जिनके 590 आए वो 640 पे पहुँच गए। कुछ लोग डेढ़ सौ से साढ़े चार सौ यानी 600 नंबर तक बढ़ा लिए। तो ये सारे केसेस हमने दिखाए आपको। दो साल पहले मेरे एक स्टूडेंट ने, जिसका वीडियो भी है या इंटरव्यू भी है, नब्बे हजार से ज्यादा लोगों ने उस वीडियो को देखा था, और वो बच्ची छठवें ड्रॉप में मौलाना आजाद MedicalCollege Delhi में पढ़ रही है। इस साल भी मेरे पास कई ऐसे स्टूडेंट थे जिनका सेकंड और थर्ड ड्रॉप था। उन्होंने हर साल कुछ ना कुछ इंप्रूव किया और सिलेक्शन लिया। इस साल एक स्टूडेंट मेरा हिंदी बैच का, हिंदी बैच जनरली माना जाता है कि इससे सिलेक्शन नहीं होता, हर कोचिंग इंस्टीट्यूट इससे सिर्फ पैसा बनाने की कोशिश करती है। इस साल हमारे यहाँ हिंदी बैच से तीन बच्चे सेलेक्ट कर हो रहे हैं और एक बच्चा तो मेरे पूरे इंस्टीट्यूट में सबसे ज्यादा नंबर लाने की कगार में है, तीन बच्चों में से एक है वो, जिसके नंबर काफी ज्यादा छह सौ छिहत्तर, छह सौ अस्सी तक आ सकते हैं। एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन का जो डाउट है उसकी वजह से मैं पूरी तरह से मार्क्स श्योर नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन <clears throat> काफी अच्छा उसके नंबर आ रहे हैं। और तीसरा ड्रॉप था मेरे यहां ही। तो ड्रॉप करने से मार्क्स बढ़ते हैं अगर आप पॉजिटिव इंटेंट से चलते हो तो, लेकिन ड्रॉप करने से मार्क्स घटे भी हैं क्योंकि आपको दोनों जानना जरूरी है। और डिसीजन लेने से पहले कुछ मुद्दों पे आपको अपने आप से क्वेश्चन करना जरूरी है। पहला मुद्दा यह है कि पिछली बार आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, क्या गलती हो गई। ऐसे मुद्दों को आप point wise line by line note कर लें, क्योंकि अगर आप लाइन बाय लाइन नोट नहीं करेंगे तो आपके कुछ पॉइंट मिस हो जाएँगे। अगर आपके कुछ पॉइंट मिस हो गए तो आप सही जजमेंट नहीं कर पाओगे। तो आप उन मुद्दों को लिखो कि what went wrong with you, कहां कहां गलतियाँ हुई। अब एक क्वेश्चन और लिखो कि क्या गारंटी है कि वो गलती दोबारा नहीं होगी। ये आप लिखोगे तो अपने आप काफी आंसर आपको मिलने लगेगा। कई बार कहते हैं ना कि एक बंदे का नेचर और उस बंदे का सिग्नेचर, ये दोनों बदलता नहीं। तो अगर आपकी नेचर में पढ़ना नहीं है, मतलब आप बिल्कुल लापरवाह इंसान हो, ये आप अपने आप जानोगे, कोई दूसरा नहीं जानेगा, तो बहुत मुश्किल है अपने आप को सेव कर पाना। लेकिन हम ही अगर ठान लेंगे तब कुछ भी कर सकते हैं। दूसरा शायद आपको सही ना कर पाए, लेकिन खुद आप सही कर लोगे अपने आप को। तो सबसे पहले खुद के लिए डिसिप्लिन होना और खुद से क्वेश्चन पूछना और खुद से उसका निदान यानी सोल्यूशन जानना जरूरी है। दूसरी बात, अगर आपने ये देखा कि हाँ वो गलतियाँ अब नहीं होंगी, तो थोड़ी परिस्थितियाँ देखो अपनी।
क्या आपके पेरेंट राजी हैं? क्या आपके, आपका सराउंडिंग आपको अलाउ कर रहा है? क्या आपके जो ग्रोथ है बिल्कुल नहीं हो रही है? आपने एक ड्रॉप ले लिया, ड्रो, दो ड्रॉप ले लिया, तीन ड्रॉप ले लिया और आप पचास पचास चालीस चालीस नंबर बढ़ रहे हो और अभी भी गैप तीन सौ का है, साढ़े तीन सौ का है, क्योंकि कट ऑफ तो ऊपर जाता रहेगा अगर यही लेवल रहा तो। इसी को एज्यूम करते हुए अगले साल साढ़े छह सौ के को एज्यूम करो कट ऑफ को। क्या आप साढ़े छह सौ लाने के कंडीशन में हो मिनिमम? तब तो आप सोचो ड्रॉप करना चाहिए। अदरवाइज ड्रॉप ना करके भी आप बहुत सारे ऑप्शन ले सकते हो। मैं जो अपने इंस्टीट्यूट में जो रैंक इनरिचमेंट बैच चलाता हूं, 500 प्लस बच्चा लेता हूं, उसमें कुछ कुछ एक्सेप्शनल साढ़े चार सौ, चार सौ सैंतालीस उनतालीस भी लिया था लास्ट ईयर दो बच्चों का। और मैं बताऊं, एक्सेप्शनल मेहनत करने के बाद, एक्सेप्शनल मोटिवेशन के बाद होता क्या है कि जब बच्चा दो तीन ड्रॉप लेता है ना, तो वो एक थोड़ा निगेटिविटी जोन में रहता है हल्का सा। आपको हर टाइम उसको निगेटिविटी जोन से पुल करके पॉजिटिविटी जोन में रखना होता है। कई बार आपको उसको बिहेवियर को वॉच करना पड़ता है इनडायरेक्टली, कई बार आपको उसके चेहरे को देख के पहचानना होता है कि इस टाइम इसके दिमाग में क्या चल रहा है। ये सारे प्रोसेस होते हैं। अगर आपका मेंटर ये सारे प्रोसेस कर रहा है, आपको बिलीव है, तो आप ड्रॉप लीजिए, क्योंकि हम लोग कई बार खुद बहुत अकेले हो जाते हैं और हमें समझ में नहीं आता कि हम कैसे आगे बढ़ें। निगेटिविटी चारों तरफ आने लगती है। सपोज करो, मैं एग्जांपल दूंगा, अभी तो फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। एक बच्चा हमारे यहाँ हमेशा साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ बीस, पाँच सौ चालीस, पाँच सौ सत्तर, कभी कभी छह सौ लेके आता था। उसका तीसरा ड्रॉप था और हमें पूरा यकीन था कि इस बार भी शायद इसका ना हो। मैं इंटरनली बता रहा हूं, बाहर मैंने कभी सो नहीं किया, किसी से भी नहीं सो किया। हालांकि टीचर भी कहते थे फिर रह जाएगा ये, लेकिन मैंने उससे हमेशा पॉजिटिव में बात की। जब भी वो मिले मैं बोलूँ, अरे यार तेरा सत्तर अस्सी नंबर तो बढ़ेगा ही, साढ़े छह सौ तेरे आ रहे हैं। वो खुद सरप्राइज हो जाता था और मैं इस तरह से बोलता था कि उसे लगता था बिल्कुल सही बोल रहे हैं, और मेरा पर्पस था उसको मोटिवेट करना। और वो लड़का 620 लेके आ रहा है। आखिरी के दिन भी आया, कहता है 600 आ गए सर आज के टेस्ट में, आखिरी टेस्ट में 600 के आसपास आ गए। मैंने बोला साढ़े छह सौ तेरा कहीं नहीं जा रहा है, अब उसके ऊपर देख लो तुम्हें क्या चाहिए। तो कई बार आपका मेंटर अगर आप पे विश्वास रखता है, बिलीव रखता है, तो आपको फर्क डाल देता है आपके परफॉर्मेंस में। तो इस तरह से मैं बोलूंगा कि ड्रॉप लेने के डिसीजन को बहुत मल्टीपल फैक्टर पे चेक करिए और मल्टीपल फैक्टर पे चेक करने के बाद ही कोई डिसीजन लीजिए। It will be very helpful to all of you. So thank you very very much, bye bye and take care.